मेरे भाइयों और मेरी बहनों, एक बहुत बड़ा जहाज़ बनाया गया था जिसका नाम Titanic था। आप भी बखूबी जानते हैं। इस जहाज़ के साथ एक लाइन खास कर दी गई थी और पेपर्स के अंदर, न्यूज़ के अंदर ये चलाया जा रहा था कि कभी ना डूबने वाला जहाज़। अब वो जहाज़ जब पहले ही सफ़र पर निकला, पहले ही ट्रिप पर निकला, तो पता चला कि वो जहाज़ तो एक चट्टान से टकरा करके ख़त्म हो गया और वो जो है उसमें जितने लोग सवार थे कुछ शायद बच गए होंगे और अक्सर लोग मारे गए। वो जहाज़ अटलांटिक ओशन के अंदर उसका मलबा अभी भी मौजूद है और उसको देखने के लिए एक सबमरीन गई थी और उसके अंदर पांच लोग सवार थे। आपने ये न्यूज़ तो देखी होगी। वो जहाज़ भी मिल गया और वो जो सबमरीन उसको देखने के लिए भी गई हाल ही में, वो भी ख़त्म हो गई। उसके अंदर के जो लोग थे वो भी गालिबन मारे गए। तो ये चीज़ें जो बता रहा हूँ मैं, आप सोच रहे होंगे कि ये चीज़ें हम क्यों बता रहे हैं आपको और ये चीज़ें हम क्यों सुन रहे हैं। तो मेरे भाइयों देखो, अल्लाह पाक कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है, इन्न फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्ज़ वख़्तिलाफ़िल लैलि वन नहार वल फ़ुल्किल लती तजरी फ़िल बहरी बिमा यनफ़उन नास, कि ज़मीन व आसमान में रात और दिन के बदलने में निशानियाँ हैं। अल्लाह पाक दरिया पर जहाज़ को सवार करता है और वो जहाज़ बहुत बड़ा वज़न लेकर के समंदर पर चलता है। तो ये ताकत अल्लाह की है कि वो तैराता है, वरना इंसानों में कहाँ वो ताकत कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौफीक के बगैर कुछ कर सके। वो चाहे तो चला दे, वो चाहे तो डुबा दे। इंसान जब अकड़ता है, इंसान जब इतराता है अपने किए हुए काम पर, तो उसको एक बताया जाता है, एक निशान दिया जाता है लोगों को, इबरत दी जाती है लोगों को कि अल्लाह के फजल के बगैर कोई कुछ नहीं है, उसकी ताकत ही नहीं, ताकत है अल्लाह की। अगर अल्लाह पर यकीन रखकर और उसके फजल का शुक्र अदा करके किसी काम को करते, अल्लाह उसको कामयाबी अता फरमाता है। अकड़ कर कुछ करने की कोशिश करेंगे तो फिर इन अज़ाबी लशदीद, उसका अज़ाब तो बड़ा दर्दनाक है, और वो पकड़ करे तो फिर इंसान की क्या कहते। तो मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ताकत सबसे बड़ी ताकत, उसी की इबादत कीजिए, उसी की बुलंदी बयान कीजिए, अजमत को बयान कीजिए।